हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome to my channel Snigdha's diary. आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगी हम किस तरह से घर में घी बना सकते हैं। बहुत ही इजी एंड सिंपल है। मैं इस तरह से बना रही हूँ, विदाउट फेल हुए वाला ट्रिक्स है। आप भी इसको अपना के आप इजीली घर में घी बना सकते हो। अगर आपको बहुत सिंपली है, कुछ ज़्यादा तान झान करना नहीं है, अगर आपको कुछ भी पता नहीं है आप इजीली कर सकते हो। आपको पास जितने भी मलाई इकट्ठा करना है आप उसको डीप फ्रिज में रख देना है। उसके बाद आप वन वीक में अगर कितना क्वांटिटी है आप उसके ऊपर डिपेंड करता है, आप उसको लेना है मिक्सी में, मिक्सी जार में लेना है। मैं थोड़ा थोड़ा करके लेता हूँ। उसके बाद आपको मिक्सी ट्वेंटी फाइव थर्टी सेकेंड थोड़ा सा मिक्सी घुमा देना है। उसके बाद जब देखेंगे ट्वेंटी फाइव सेकेंड के बाद फिर उसको निकाल के उसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डालना है, फ्रीजर का पानी। फ्रीजर का पानी डाल के फिर फिर से आपको ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव सेकेंड तक लेना है। वो डिपेंड करते हैं आप कितना क्वांटिटी का ले रहे हो, उसके हिसाब से आपको मिक्सी करना है। मेरा वन वीक का है मलाई, तो मुझे इसलिए ज़्यादा नहीं है क्योंकि एक वीक का मलाई से हमको दस दिन तक का घी बन जाती है इसमें, क्योंकि हम लोग डेली पराठा में, चपाती में हम लोग यूज़ करते हैं इसके लिए। उसके बाद जब आप ठंडा पानी डालोगे ना तो आप देखेंगे थोड़ा सा मिक्सी अच्छे से करने होते तो कुछ इस तरह से आपको दिखता है। उसके बाद थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी डाल देंगे। जब आप नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी डालेंगे ना, वो जितना भी मलाई रहता है ना उसको जो बटर है सब ऊपर को आ जाएगी, तो आपको इजी होगी निकालने के लिए। उसमें से आप देखिए ना किस तरह से ऊपर को आ गया है, इस तरह से ऊपर को आ जाएगा, तो आप आसानी से उसको स्पून से निकाल के एक कंटेनर में निकाल देती हूँ मैं। अभी आप देखिए इस तरह से छोटा वाला स्पून लेती हूँ मैं, एक कंटेनर में निकाल कर रख लेती हूँ। और बाकी जो लेफ्ट ओवर है उसको भी सेम प्रोसेस में फिर से लगा दूँगी, लगाकर फिर से उसको निकाल दूँगी। बहुत ही ईजी है, बस आपको ध्यान रखना है। आप उसको अगर ज़्यादा दिन तक रख रहे हो, आप उसको नॉर्मल में फ्रिज में ऊपर में नहीं रखे, डीप फ्रिज में रखना है, क्योंकि डीप फ्रिज में रखने के बाद बहुत अच्छा रहता है। एंड दूसरी चीज़ है, जब भी, भी आप घी बना रहे हो उसको दो घंटा पहले निकाल दीजिए, क्योंकि जब वो स्मूथ हो जाएगा अच्छे से घी निकलेगा। अभी देखिए ये भी जो बटर मिल्क निकला है उसमें से मैं एक तो बना दूंगी, उसको भी हमको फेंकना नहीं है। अगर उसको आप पीना चाहते हो तो पी सकते हो, नहीं तो उसमें भी मैं छेना बना देती हूँ, वो बहुत ही अच्छा रहता है। जैसे कि केक जैसा बन जाती है उसमें, और शुगर फुगर डाल के उसमें मैं एक तो डिशेस कुछ ना कुछ बनाती हूँ। बस जब आपकी मलाई निकल गई, मलाई को आपको स्पून में इस तरह से घुमाना है, एक ही डायरेक्शन जो घुमाएंगे ना उसमें से जो बटर भी रहा होगा वो भी निकल जाएगा बहुत ईजीली। एक बार नहीं दो बार इसको ऐसा कर देना है। दो बार करने से जितना भी थोड़ा बहुत पानी नहीं रहना चाहिए उसमें से, जो भी बटर रहेगा बटर से जितना भी पानी रहेगा सब निकल जाएगा। वो निकलने के बाद ना बहुत अच्छा घी बन जाएगी उसमें। अब देखिए मैं किस तरह से घुमा रही हूँ, आपको बस इस तरह से घुमाना है। इस तरह से घुमा के सब निकाल देंगे। बहुत इजी एंड सिंपल होता है। अगर आप अगर करेंगे ना तभी आपको मालूम हो जाए कि मुझे भी पहले लगता था बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन दो तीन बार करने में मुझे मालूम पड़ेगा बहुत ईजी है घी बनाना। जब आप निकाल देंगे फिर आपको एक कढ़ाई लेना है। मेरे को यहाँ, मुझे यहाँ पर ना कुछ स्टील का कुछ नहीं है, इसलिए मैं नॉन स्टिक में बना रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा बर्तन यहाँ पर नहीं। बाकी जितने सब मसाले मसाले ये एक ही नॉन स्टिक वाला है जिसमें मैं बना सकती हूँ। फिर इसमें मैंने डाल दिया है पूरा देखिए। और ऊपर में जो बबल्स आ रहे हैं उसको देख के आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये भी घी है। बस आप उसको ना कंटिन्यूसली घुमाते रहिए। जब घुमाएंगे ना वो धीरे धीरे मेल्ट होना शुरू करेगी।
आप देख रहे हो उस तरह से बबल्स बबल्स आएगा उसमें से। देखिए धीरे धीरे उसका साइड साइड में आप भी देख सकते हो किस तरह से घी छूट रहा है। बहुत जल्दी, मैक्सिमम आपको टेन मिनट्स लगता है घी बनने के लिए। मैं थोड़ा स्ट्रॉन्ग बनाती हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा लाइट अच्छा नहीं लगता, मैं थोड़ा देर ज़्यादा टाइम तक उसको स्ट्रॉन्ग बनाती हूँ। एंड स्ट्रॉन्ग इसलिए बनाती हूँ, उसका जो लेफ्ट ओवर रहता है ब्राउन प्रैक्टिकल सब मुझे बहुत अच्छा लगता है। उसमें मैं शुगर डाल खाती हूँ। नॉर्मली हम लोग को जब गाँव में क्या करते थे ना, मुरमुरा डाल के हम लोग उसमें खाते थे, लेकिन यहाँ पे तो मुरमुरा नहीं है उज्बेकिस्तान में, तो हम इस क्या करते हैं उसमें शुगर डाल के मैं खुद खा लेती हूँ। नहीं तो कभी कभी मेरा बच्चों को बहुत पसंद है उसको भी खिला देती हूँ। अब देखिए किस तरह से कितना आसानी से घी निकल के आ गया। इतना सारा घी हमको अभी वन वीक के लिए हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर जो लेफ्ट ओवर है आप उसको मैं निकाल देती हूँ। आप ना उसको प्लास्टिक वाला छन्नी नहीं लीजिएगा क्योंकि प्लास्टिक छन्नी से ख़राब हो जाएगी। आपको बस बारीक बारीकी वाला होता है ना, इस तरह से स्टील वाला छन्नी, उसको लीजिएगा। आप देखिए जो लेफ्ट था, जो बटर मिल्क था, उसमें देख सकते हो किस तरह से मैं केक बना रही हूँ। बहुत ही ईजी एंड सिंपली है ना। आप भी घर में ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा ना, आप किस तरह से बना रहे हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।